Hello hello friends, welcome to Nav classes. I am Navdeep Kaur और आज मैं आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ paper two U G C NET J R F के लिए आपका मैनेजमेंट के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स। और अगर आप ये सारे टॉपिक्स कवर कर जाते हैं तो जून में आपका जो जेआरएफ है वो निश्चित है, ठीक है। So all the very best from my side. Paper one and paper two commerce and management मैं कंप्लीट आपको करवाती हूँ nav classes ऐप में। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और उसके साथ बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करे मेरी सभी क्लासेस की, ठीक है। Hello to everyone and good morning. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। N T U G C, आप nav classes ऐप डाउनलोड करोगे तो उसमें N T U G C NET courses, research, P H D courses वगैरह आपको सारे मिल जाएंगे, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिए हुए हैं। एंड आज वेडनेसडे है और कल थर्सडे, तो इसलिए nav classes ऐप में आइएगा, योद्धा बैच में जाइएगा, उसमें आपको टेस्ट सीरीज वाला टैब दिखाई देगा। आपको two P M free of cost test होगा आज, ठीक है, पूरे पेपर की तरह फिफ्टी क्वेश्चंस पेपर वन के। और फ्राइडे को आपका मैनेजमेंट का टेस्ट है, ठीक है, पेपर टू का। तो इसमें टोटल हंड्रेड क्वेश्चन होंगे, जो पूरा पेपर आता है ना, जैसे फुल फ्लैश एग्जाम होगा, ठीक है। तो मेक श्योर कि इनको आप अटेंड कीजिए दो बजे। लाइव अटेंड करने पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। अगर आप पेड क्लासेस में तो आप जब मर्जी अटेंड कर पाएंगे, ठीक है। सो, मैं आपको complete all units of paper one and management भी कवर कराती हूँ, तो आप nav classes का ऐप का सब्सक्रिप्शन ले सकते हो बेझिझक, because best quality के साथ आपको पूरा कंटेंट मिल रहा है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और आज नवरात्रि डिस्काउंट भी चल रहा है तो उसका भी बेनिफिट ले सकते हैं। ओके, सो मैनेजमेंट के अंदर क्या है ना कि आपका जो फर्स्ट यूनिट है, यूनिट वाइज शुरू करें, येस और नो जल्दी से कमेंट कर दीजिए। ओके, सो फर्स्ट यूनिट आपका जो है वो है business management and managerial economics. Business management and managerial economics. तो इसके अंदर से आपके आ, कौन सा टॉपिक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अब हम वो डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। Okay, let us understand. सबसे पहले तो टाइप ऑफ the business और बिजनेस की डेफिनेशन किसने क्या दी है, ये क्वेश्चन काफी आ रहे हैं। आपको देखने को मिलता है कि कुछ स्टेटमेंट या डेफिनेशन दे दी जाती है और मैनेजमेंट में ऑथर्स का नाम भी पूछा जाता है, या ऑथर्स के नाम के बेसिस पे आपसे क्वेश्चन पूछ लेता है कि कौन सी डेफिनेशन या कौन सा कंसेप्ट इन्होंने दिया है, ठीक है। तो नेम वाइज आपका एग्जाम में क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, ठीक है। एंड then फिर यहाँ पर आपकी बिजनेस मैनेजमेंट की डिफरेंट अप्रोचेज है, जैसे कि बिजनेस मैनेजमेंट की क्लासिकल अप्रोच हो गई, ठीक है। न्यू क्लासिकल अप्रोच में हाउथोर्न एक्सपेरिमेंट, क्लासिकल में मैक्स वेबर आ गए, एंड आपके आ, बाकी क्लासिकल के जो हैं टेलर, फेयोल, ठीक है। सो ये सब आपके आ जाएंगे। नियो क्लासिकल में हाउथॉर्न एक्सपेरिमेंट हुआ था, so these experiments are important. And फिर आता है आपका बिहेवियरल अप्रोच। बिहेवियरल अप्रोच में कौन कौन सी थ्योरीज आई हैं एंड बिहेवियरल अप्रोच की कुछ थ्योरीज के नाम एग्जाम्पल के लिए X theory, Y theory, Maslow need hierarchy, Likert, model one, model two, Chris Argyris का। फिर आपके पास क्वांटिटेटिव अप्रोचेज आती है, ठीक है। तो ये सारी अप्रोचेज आपकी इंपॉर्टेंट है। अब इनका एक्सप्लेनेशन भी फिर क्वेश्चन में आ जाता है कि ये कौन से ईयर में आया और ये बेसिकली क्या कहते हैं। फिर आप, आपके पास आता है मैनेजर्स की job. Next topic is managers job, कि मैनेजर्स की जॉब किस तरीके से डिवाइडेड है। इंटरपर्सनल रोल कि वो कैसे एक दूसरे की हेल्प करते हैं मैनेजर्स, इंफॉर्मेशन वो अपने खुद के डिपार्टमेंट में कैसे मॉनिटर करते हैं, इंफॉर्मेशन लेते हैं और स्पोक्स पर्सन बनते हैं, एम्प्लॉय से काम करवाते हैं। एंड डिसीजनल रोल्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दे पे उनको कैसे अपने डिसीजंस करने पड़ते हैं, लेने पड़ते हैं। तो ये मॉडल जैसे मिंट्सबर्ग ने दिया है, है ना, तो this type of. Then unit one के अंदर ही आपका पेपर वन वाला जो पोर्शन है कम्युनिकेशन, वही आता है। एंड this is easy क्योंकि ये हम कहीं ना कहीं पेपर वन में भी पढ़ते हैं, ठीक है, कि फॉर्मल कम्युनिकेशन क्या होता है, वर्बल क्या होता है, गॉसिप क्या होती है, then informal communication क्या होता है, ठीक है। तो कम्युनिकेशन का क्या पर्पस है, these are important things. Then Mintzberg model जो मैंने आपको बोला स्ट्रेटेजिक डिसीजन मेकिंग के लिए, this is actually important for management, ठीक है। Then फिर हम आ जाते हैं सीधा इकोनॉमिक्स वाले पार्ट पे। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ कम्युनिकेशन, ठीक है। सो, जो मैनेजरियल इकोनॉमिक्स है इसमें आपका क्या आता है, इसमें आपको समझना है law of demand, elasticity of demand, ठीक है। ये जितनी भी कंपटीशन है लाइक परफेक्ट कंपटीशन से लेकर सारा मोनोपोली वगैरह ये सब कुछ, ठीक है। सो ये तो पार्ट हो गया आपका डिमांड साइड का। एक सेकेंड, let me सी, जरूर से कमेंट कीजिए भाई मैनेजमेंट वाले बच्चे, ताकि पता चले कि आप लोगों की भी स्ट्रेंथ है और आपके लिए भी वीडियोस लेकर आनी है, राइट। तो क्योंकि आप लोगों को पता होगा कि nav classes पे कंप्लीट मैनेजमेंट कराया जाता है, तो आप यहाँ पर रेगुलरली विजिट करेंगे और nav classes ऐप से भी आप स्टडी कर सकते हैं, ठीक है। सो डिफरेंट कॉस्ट कर्व्स, मैं तो कहती हूँ अगर इकोनॉमिक्स में सारे कर्व्स अच्छे से पता हो तो कोई टेंशन नहीं है, ईच एंड एवरी टाइप का क्वेश्चन आप आराम से कवर कर पाते हैं, ठीक है। जितने भी कर्व्स है, जैसे प्रोडक्शन कर्व हो गया, कॉस्ट कर्व हो गया, इस तरीके से। ओके, Then uh, जो मैनेजमेंट में क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो पूछा जाता है फिर national income, G D P, national income. जो नेशनल इनकम वाला पार्ट है ना, इसमें से नेशनल इनकम से जीडी डोमेस्टिक इनकम कैसे निकालते हैं, फिक्स कॉस्ट से you know इस तरीके से कन्वर्जन्स पूछ लेता है, ग्रॉस से आप नेट कैसे निकालते हैं, फिक्स कॉस्ट से मार्केट प्राइस कैसे निकालते हैं, तो इस तरीके के कन्वर्जन्स यहाँ पर नेशनल इनकम में आ जाते हैं। नेशनल इनकम के बाद हमारे पास कुछ थ्योरीज है जो कि इन्फ्लेशन से रिलेटेड है। सो इन्फ्लेशन से रिलेटेड सारे के सारी थ्योरीज, जैसे कि इन्फ्लेशन का क्या रेट है, इन्फ्लेशन का कॉज क्या है, ठीक है, तो उससे रिलेटेड क्वेश्चंस की सारी थ्योरीज। ओपन इन्फ्लेशन क्या होती है, क्लोज इन्फ्लेशन क्या होती है, सप्रेस्ड इन्फ्लेशन क्या होती है, ठीक है, creeping inflation, walking inflation, running inflation, galloping inflation, ये सारा मैंने प्लस क्लास में करवाया हुआ है, ठीक है। तो उसके बाद हम आ जाते हैं बिजनेस एथिक पे। तो यहाँ फिर business ethic, C S R activities, फिर आपका यहाँ पे आता है एथिक्स का topic, C S R activities. So these are the activities which are important for management. Is this clear? चलो ये हो गया हमारा completely unit one, which are important topic from unit one. So देख लीजिए, इसको बाद में नोट आउट कीजिएगा। अब हम आते हैं यूनिट टू पे। Are you ready for unit two also? Okay, ठीक है। यूनिट टू, यूनिट टू कहती है organisation behaviour and H R M and planning, O B, H R M and planning, ठीक है, इससे रिलेटेड है। अब यूनिट टू में ऑर्गेनाइजेशन के बिहेवियर क्या होता है, जैसे कि यहाँ पर कुछ पर्सनैलिटी टाइप की डेफिनेशंस हैं, ठीक है। जैसे एग्जांपल के लिए आपके पास बिग फाइव पर्सनैलिटी ट्रेट का मॉडल है, जिसमें आप एक्स्ट्रावर्जन, इंट्रोवर्ट, इस तरीके से पर्सनैलिटी को डिफाइन करते हैं। फिर उसके बाद आता है मेयर ब्रिग टाइप इंडिकेटर्स जो पर्सनैलिटी को डिफाइन करता है। फिर एटीट्यूड, पावर, पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस जो मैनेजमेंट में होता है। और सबसे ज्यादा यहाँ से क्वेश्चन मैं देख रही हूँ हर हर एग्जाम में, ईच एंड एवरी बैच में, एग्जाम में, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में डिफेंसिव टेक्निक से बहुत क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है। कितनों ने ये नोटिस किया है? इसका एग्जाम्पल है, यहाँ से क्वेश्चन आता है पैकमैन थ्योरी, ठीक है, और पैकमैन थ्योरी, व्हाइट नाइट, ठीक है, green mail, green parachute, golden parachute, poison pill, spill off, spin off, divestiture, liquidity restructuring, इस तरफ से यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आ रहे हैं और मैंने ये सारे आपको आ, क्लास में करवाए भी है प्लस कोर्स में, nav classes ऐप में, ठीक है। और वैसे भी मैं आपको बताऊं, मैनेजमेंट की भी मेरी जैसे commerce की बुक आती है, इसी तरीके से मैनेजमेंट की बुक प्रिंटिंग के लिए गई हुई है और मोस्ट प्रोबेबली पच्चीस अप्रैल को मेरे को प्रिंटर्स पब्लिशर्स ने टाइम दिया है कि हो सकता है प्रिंट हो जाए, ठीक है। तो आपके लिए गुड न्यूज़ ये है कि मैनेजमेंट की बुक भी आपके पास आ जाएगी जी।
सारा कंटेंट उसमें भी प्रॉपर स्ट्रक्चर्ड यूनिट वाइज है, ठीक है। Then आपके पास आ जाता है कि कोलैबोरेटिंग कोलैबोरेशन के टेक्निक्स, ठीक है। सो कोलैबोरेशन टेक्निक्स में कैसे हम नेगोशिएट करते हैं, नेगोशिएशन uh, का प्रोसेस। फॉर एग्जांपल अगर मेरे को किसी दूसरे बंदे के साथ कोलैब करना है तो नेगोशिएट कैसे करते हैं, है ना। मीडिएटिंग कन्फ्लिक्ट को कैसे सॉल्व करेंगे, स्ट्रेस लेवल को कैसे सॉल्व करेंगे, बर्न आउट हो जाता है ऑर्गेनाइजेशन में उसको कैसे सॉल्व करेंगे। Then there are different type of groups, group से भी क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। तो हमारे ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर में क्या क्या होता है, जैसे कि यहाँ पर हमारे पास एक टकमैन थ्योरी है, ठीक है, जिसमें forming, storming, norming, performing and adjourning करके पूरा पर डाटाबेस है, ठीक है। तो Tuckman theory is important. Okay, then उसके बाद आपका ओके कोरल है ट्रांजैक्शन एनालिसिस का, जो एरिक बर्ने ने दिया है, OK Corral, it is important, Eric Berne का। Then Mayer Salovey का इमोशनल इंटेलिजेंस के मॉडल्स। Then फिर आया था ऑर्गेनाइजेशन डेवलपमेंट। ऑर्गेनाइजेशन डेवलपमेंट में एच आर के क्या रोल है, वो एज अ चेंज एजेंट काम करता है एच आर, ठीक है। Organisation development, let us come toward organisational development, ठीक है। एच आर का रोल यहाँ पे क्वेश्चंस आते हैं। एच आर का रोल कैसा है, स्ट्रेटेजिक पार्टनर होता है, एजेंट होता है, एडमिनिस्टर करता है, एम्प्लॉय को भी ध्यान रखता है। So these are the roles जो कि एच आर डिपार्टमेंट मेंटेन करता है। Okay, then next important part is type of organization culture. Organization culture में आपका ऑक्टापेस हो गया, कल्चर से क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, ठीक है। एंड ऑक्टापेस हो गया। Then different theories of industrial relations आपकी आ जाएंगी एच आर में, ठीक है। थ्योरीज ऑफ इंडस्ट्रियल रिलेशन में क्या आता है, देखो इससे पहले आप यूनिट वन में भी थ्योरीज कर चुके होंगे, तो यहाँ पे इंडस्ट्रियल रिलेशन की थ्योरी में डनलप थ्योरी हो गई, structure contraction theory, H R theory, trusteeship theory, social action approach theory, Gandhian approach, Giri approach, ठीक है, मार्क्सिज्म, तो वो सब आ गया, कार्ल मार्क्स का जो मार्क्सिज्म है वो। Then very very important point, एक छोटू सा क्वेश्चन प्यारा सा आ जाता है विसल ब्लोअर के ऊपर, ठीक है। सो विसल ब्लोअर का मतलब कि जो अवेयरनेस जगाता है किसी एक फैक्ट के ऊपर, तो उसे बोलते हैं विसल ब्लोअर। तो विसल ब्लोअर के बाद फिर हमारे पास विसल ब्लोअर से रिलेटेड जस्टिस आ जाता है कि एक ऑर्गेनाइजेशन किस तरीके का जस्टिस प्रोवाइड करती है, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस, प्रोसीजरल जस्टिस, इस पे हर बार मैं क्वेश्चन देख रही हूँ, every time I am able to see the question in exam. Okay, then हम सीधा आ जाते हैं आपका नेक्स्ट पार्ट is जो वर्कमैन कमिटीज बनाती है ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, वर्कर्स, हाँ, वर्कर पार्टिसिपेशन इन इंडिया, So worker participation में work committee, joint committee, joint production committee. Example देती हूँ मैं, जैसे कि जे एम सी से आया हुआ है, जॉइंट मैनेजमेंट काउंसिल से आया हुआ क्वेश्चन कि बताओ कितने मेंबर्स इसमें मैक्सिमम हो सकते हैं, तो जैसे कि आंसर था ट्वेल्व। इस तरीके के questions work committee, J M C, J C, plant council, shop council, यहाँ से आ जाते हैं कि ये कमेटी किसको बनानी जरूरी है, कितने वर्कर हो तो जरूरी है, कितने इसके अंदर मेंबर हो सकते हैं, कितने इसमें मे, मेन हो सकते हैं, ठीक है, ऐसे करके सारे आ जाते हैं। Then फिर सेटलमेंट कैसे करवानी है, ठीक है। फिर हमारे पास इंपॉर्टेंट टॉपिक में सीधा आ जाती हूँ आगे। Then इसके अंदर ही पार्ट है H R M and planning, ठीक है, human resource management and planning. आपकी सेकेंड यूनिट बहुत बड़ी है, इसमें जॉब एनालिसिस, अब जगह मेरी छूट गई नहीं है तो मैं आगे कवर कर देती हूँ, सेकेंड यूनिट ही है। जॉब एनालिसिस हो गया, ठीक है, हाँ जी, जॉब डिस्क्रिप्शन, जॉब स्पेसिफिकेशन के बारे में क्वेश्चन यहाँ से पूछता है। ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट से क्वेश्चन पूछता है कि कौन कौन से method off the job training है, कौन से ऑन the job training है, you should be clear. Then human resource development में कुछ अप्रोचेज आती है, for example H R D आ गया इसी के अंदर, सिक्स सिग्मा अप्रोच, ठीक है, क्वालिटी सर्कल्स, काइजन का जो है, total quality management, emotional performance, emotional intelligence performance, तो इस तरीके से ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट के मेन टॉपिक्स आ गए। एंड uh, वो डेल्फाई टेक्निक, कैसे एक्सपर्ट्स आपस में डिस्कस करते हैं, वो कौन कौन सी प्रॉब्लम्स होती है अप्रेजल में, परफॉर्मेंस अप्रेजल में, ये सब इंपॉर्टेंट टॉपिक है यहाँ से। और V R I O model हो गया, जैसे H R and as a asset, इसमें रिसोर्स बेस्ड व्यू के अंदर V R I O model हो गया, ठीक है, value, rare, immutable and organise, इसके ऊपर भी क्वेश्चन आ जाते हैं। Then हमारे पास इसी के अंदर एक और टॉपिक आ जाता है, I think इसी के अंदर एक या दूसरी यूनिट है, एक सेकेंड में चेक करके बताती हूँ आपको। स्ट्रेटेजिक एच आर एम इसी में है, ठीक है, S H R M. Strategic H R M क्या होता है, इसमें बहुत सारे मॉडल है। For example H R M को डिफाइन किया गया है फॉर्मब्रन ट्रिची थ्योरी से, Harvard Guest model, Warwick model से, तो वो डिफिनेशन हो गया। मल्टी लेवल मॉडल क्या होता है एच आर एम के अंदर, स्ट्रेटेजिक एच आर एम में, एंड देवाना मॉडल हो गया। यहाँ से कितने क्वेश्चन आए हुए हैं आपके। International H R M, international level पे H R M human resource management कैसे काम करता है, ठीक है। Balance score card is very important topic. Balance score card में कौन से फोर पार्ट आते हैं, कोई मुझे कमेंट करके बताएगा तो मैं मान जाऊंगी, ठीक है। So these are the topic from the unit two and three. Actually हाँ, एस जो स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट वाला पार्ट था ये आपकी यूनिट थ्री हो गई। चलिए अब हम यूनिट फोर पे आते हैं। Unit four, accounting and financial management.
सो गाइज अकाउंटिंग में आपके अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स आ जाएंगे, ये आपको करने हैं इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड और नॉर्मल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, अकाउंटिंग के कंसेप्ट्स क्या है। फिर आपका सिलेबस में रेशियोज पे क्वेश्चन सॉल्व करने को भी आ जाते हैं, ठीक है। स्टैंडर्ड कॉस्टिंग हो गई, मैनेजरियल अकाउंटिंग हो गई, जिसके अंदर एग्जांपल के लिए पीवी रेशियो सॉल्व करने को आ जाता है, ठीक है। Break even analysis, break even point solve करने को आ जाता है। तो ये आप ये मत सोचो अकाउंट्स में या मैनेजमेंट में कैलकुलेशन नहीं है, कैलकुलेशन के क्वेश्चंस भी मैंने बहुत देखे हैं, ठीक है। सो इस टाइप के मेन है जहां से कैलकुलेशन आपसे पूछी जा रही है। बाकी थियोरेटिकली आपको बताना चाहिए कि कैश फ्लो है तो उसमें एग्जाम्पल दे देगा, एग्जाम्पल से बताओ कि ऑपरेटिंग एक्टिविटी है, इन्वेस्टिंग है कि फाइनेंसिंग है, ठीक है, तो वो आ जाएगा। Then next H R accounting, inflation accounting भी इसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। H R accounting, inflation accounting, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं आपके। ओके, इंडियस अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स, ये सब मैंने आपको बता दिया। Now come to its finance part, unit four का ही फाइनेंस वाला पार्ट। फाइनेंस पार्ट से मैंने क्वेश्चन कैपिटल स्ट्रक्चर के काफी देखे हैं, कैपिटल बजटिंग के भी देखे हैं, ठीक है। कैपिटल बजटिंग, कैपिटल स्ट्रक्चर की डेट इक्विटी मिक्स कैसे करेंगे, कैपिटल बजटिंग के अंदर हम इन्वेस्टमेंट कितने अच्छे से करेंगे, ठीक है। और लीवरेजेस हो गया, operating leverage, financial leverage, these portions are very important. और फिर उसके बाद आपका कुछ फाइनेंशियल स्ट्रेटेजीज आ जाती है जिसमें आपके पास जो criteria how stock perform in the market, stock exchange market में कैसे परफॉर्म करते हैं, यहां से आ जाता है आपका fundamental, technical analysis and modern analysis. Modern analysis से भी क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। मॉडर्न एनालिसिस में आपका पोर्टफोलियो कैसे होता है, एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस, ठीक है, यहाँ से तो इधर हो जाता है आपका यूनिट नंबर फोर भी कंप्लीट। तो आप देख लीजिएगा, this is about unit number four. अच्छा, यूनिट नंबर फोर के बाद हम आ जाते हैं यूनिट नंबर फाइव पे। So let us come here. Unit number five आपका कैपिटल बजटिंग पे बोलता है। ओके, सो जो मैं आपको कही थी capital structure and capital budgeting, वो एक्चुअली यूनिट नंबर फाइव का पार्ट है। So I can erase from here and बाकी मैंने स्टॉक वगैरह परफॉर्मेंस यहाँ से बता दी थी आपको। तो देखिए इसमें आप कैपिटल स्ट्रक्चर, कैपिटल बजटिंग, ठीक है, इसकी सारी थ्योरीज आ जाएंगी। कैपिटल बजटिंग में एन पी वी कैसे निकालते हैं उसके बारे में बेसिक, I R R, M I R R के बेसिक्स आपको क्लियर होने चाहिए। थ्योरेटिकल क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं इसमें से, ठीक है। और Operating cycle, accounting receivables को कैसे, अब इसमें भी अकाउंट्स का पार्ट फिर आ गया, अकाउंटिंग रिसीवेबल को कैसे संभालना है, रिसीवेबल टर्नओवर रेशियो, ठीक है, और working capital, E O Q model Baumol's का, उसके ऊपर क्वेश्चन सॉल्व करने को आ रहा है, ठीक है। एंड फैक्टरिंग एंड लीजिंग वाला पार्ट यहाँ से इंपॉर्टेंट है, एसेट सिक्योरिटाइजेशन वाला पार्ट यहाँ से इंपॉर्टेंट है। फिर हमारा फाइनेंस में डेरिवेटिव्स आ जाते हैं, ठीक है, डेरिवेटिव्स में ऑप्शंस, फॉरवर्ड फ्यूचर्स का टॉपिक इंपॉर्टेंट है। ए डी आर जी डी आर हो गया, government treasury bills, money market, money market, ठीक है। तो यहाँ तक हमारा फिर फाइनेंस भी कंप्लीट। Then हमारे पास यूनिट नंबर सिक्स आती है। तो unit number six strategic management के ऊपर है। स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट की बात करें तो what is strategic management, इसके बेसिक कंसेप्ट, यानी कि ये पार्ट एक्चुअली मार्केटिंग का है, ठीक है। तो मार्केटिंग वाला पार्ट है ये स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट, ओके जी। सो स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट में फोर पी हो गया, मार्केटिंग मिक्स हो गया, सिंपल सी अप्रोचेज है। और उसके अलावा जितने भी यहाँ पर मॉडल है ना मार्केटिंग के, वो सारे आपको करने हैं, ठीक है। मॉडल जैसे P C A, P C G model, Ansoff model, McKinsey, McKinsey हो गया, हार्ड एंड सॉफ्ट एस जो मैकेंसी एंड कंपनी ने भी दिया था वो, एंड डिग्री ऑफ डिफ्यू इनोवेशंस, ठीक है, diffusion of innovation, diffusion of innovation जो रॉजर ने दिया है। यहाँ से क्वेश्चन बहुत देखने को मिल रहे हैं कि कितने परसेंटेज इनोवेटिव लोग होते हैं, कितने फिर जैसे कि टू पॉइंट फाइव आपके इनोवेटिव होते हैं, early adopter thirteen point five, early majority thirty four, late majority thirty four, and then सिर्फ लेगार्ड्स बाकी बाकी बचा हुआ खरीदने वाले सिर्फ सोलह परसेंट होते हैं। तो ये वाला पोर्शन आपका इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर यहाँ पर हमारे यूनिट नंबर सिक्स भी कंप्लीट हो जाती है, ये मार्केटिंग का पोर्शन यहाँ पे सारा आ जाएगा। Now come to next unit, that is unit number seven. Unit number seven में आपका ब्रांड एंड मार्केटिंग से अगेन दिया हुआ है, ये भी मार्केटिंग का पार्ट आ रहा है, लेकिन यहाँ पर जो पार्ट दिया हुआ है ब्रांड एंड मार्केटिंग, ठीक है। सो कंज्यूमर बाइंग बिहेवियर और एक ऑर्गेनाइजेशन बाइंग बिहेवियर क्या होता है ब्रांड को इम्प्रूव करने के लिए, traditional consumer and modern consumer आज के डेट में इंटरनेट के टाइम पे किस तरीके के हो गए हैं, इसके बारे में क्वेश्चन है। तो यहाँ पे आपके पास कुछ बाइंग बिहेवियर को चेक करने के लिए मॉडल्स आ जाते हैं, ब्लैक बॉक्स वाला, निकोसिया मॉडल, ठीक है, हार्वर्ड मॉडल, E K B model. So these are some models which can be asked in exam. Decision making process यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो डिसीजन मेकिंग प्रोसेस कैसे करती है कोई company, that is important part. And यहाँ पर कुछ मार्केटिंग वारफेयर्स होते हैं, जैसे कि defensive offensive techniques use by the organisations, ठीक है। और फिर हमारे पास आया था डायरेक्टली ब्रांड। अब हम ब्रांड की बात करेंगे तो ब्रांड के लिए सबसे बेस्ट जो मॉडल है, एक मिनट, वो किसने दिया, कोई बताएगा कमेंट में? जैसे कि Aaker model is best for the brand, कि वो ब्रांड इक्विटी कैसे हम जनरेट करते हैं उसके बारे में बताते हैं। Then Keller model आ जाता है, ब्रांड वैल्यू मॉडल आता है, जेनिफर अकेर। फिर ब्रांड के बाद में बताते हैं कि कैसे अकेर मॉडल फाइव फैक्टर्स है कि पर्सनालिटी बता सकता है कि हम उस ब्रांड के प्रति कैसे हैं, सिंसियर है, एक्साइटेड है, कॉम्पिटेंट है, सोफिस्टिकेटेड है या रगनेस है, इसके बारे में वो बताते हैं। टोटल फिफ्टीन ट्रेट्स दिए हुए हैं। Then brand के एलिमेंट की चॉइस हम कैसे करें, ब्रांड को कैसे डेवलप करें। फिर ब्रांड के बाद उसका नेक्स्ट पार्ट आता है पैकेजिंग, then फिर service marketing. Service marketing is also very important. यहाँ से ट्रायंगल मॉडल आ जाता है, ठीक है। यहाँ से सर्व कॉल मॉडल बहुत पूछा जा रहा है। So these are the model from service marketing. And ठीक है, ट्रायंगल हो गया। Then उसके अलावा मार्केटिंग के बहुत इनोवेटिव ट्रेंड्स आ जाएंगे, जैसे कि surrogate advertising, reinforcement, vertical road block हो गए सारे, एम्बुश मार्केटिंग, ग्रीन मार्केटिंग, ठीक है, awesomeness marketing, brown marketing, black marketing. So these are the marketing. Societal marketing and social market में क्या डिफरेंस है, किसी को आता तो बताना कमेंट में। फिर हमारा रिटेल टाइप्स आ जाते हैं यहाँ पर कि जो रिटेलर्स होते हैं, रिटेल स्टोर्स कैसे कैसे होते हैं, ठीक है। So these are type of questions are being asked. हाँ जी, please bring book of previous question of management. बेटा जो मैनेजमेंट की बुक आ रही है ना, वो वन इन ऑल होगी, एक ही बुक में सारे थ्योरी कंसेप्ट एंड आपके प्रीवियस क्वेश्चन भी होंगे, ठीक है। सो टोटल छः सिक्स टाइम के प्रीवियस क्वेश्चंस मैंने उसको दिए हैं, तो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाली है nav classes की मैनेजमेंट की बुक। ओके, मैंने खुद लिखी है और बहुत मेहनत लगी है और आपके लिए बेस्ट होने वाली है। टाइप ऑफ रिटेल कौन कौन से होते हैं यहाँ पे, जैसे कि आजकल नया नए क्वेश्चन आ रहे हैं, ओमनी चैनल क्या है, है ना, स्पेशलिटी स्टोर्स क्या है, ये सब के क्वेश्चन आ गए। Then porter की वैल्यू चेन का क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है यहाँ से। जिकनार मॉडल, वाल्स मॉडल, ठीक है, वाल्स मॉडल लाइफस्टाइल के लिए चेक करता है कंज्यूमर्स की, तो ये सब मॉडल इंपॉर्टेंट है। Then international marketing, international marketing में आजकल क्वेश्चन पूछ रहा है एक्सपोर्ट क्या है, वो पिगी बैकिंग क्वेश्चन आ रहा है आजकल, काउंटर ट्रेड क्या है, एफ डी आई कैसे होती है, तो ये सब क्वेश्चंस आपके हो गए। Now come to unit number seven. रुको, तीन स्लाइड और ऐड कर देती हूँ। यूनिट नंबर सेवन तो हो गई। हाँ जी, यूनिट नंबर एट की स्लाइड, नाइन की स्लाइड एंड टेन की स्लाइड। चलो let us understand. और अपने ना सारे फेलो फ्रेंड्स को बताओ nav classes के प्लेटफॉर्म के बारे में कि यहाँ पर मैनेजमेंट का मैम बहुत अच्छे से पढ़ा रही है, ठीक है, और आप भी पढ़िए। ओके, मैं और नया जो क्रैश कोर्स हमारा लॉन्च हुआ है इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हो इवन now you know, क्योंकि आज नवरात्रि ऑफर भी है, नवरात्रि पे क्लिक करके combo paper one and management you can take. So आपको क्रैश कोर्स भी मिल जाएगा और आप पिछली अगर कंप्लीट कोर्सेज की क्लासेस देखनी है वो भी मिल जाएंगी, ठीक है। तो फिर आपका जो आ जाता है यूनिट नंबर एट, ये बिल्कुल ही अलग यूनिट है, ठीक है। तो यूनिट नंबर एट में आपको मिलेगा स्टैटिस्टिक्स वाला पार्ट, ठीक है, एंड ऑपरेशनल रिसर्च वाला पार्ट। तो स्टैटिस्टिक्स वाला पार्ट जो है वो तो आपका पेपर वाला पेपर वन में जो स्टैटिस्टिक्स करते हैं वहां से जितने भी टाइप ऑफ टेस्ट हैं, these tests are important, ठीक है। एंड uh, अभी बताती हूँ मैं, chi square, T test, Z test, ठीक है। नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन, पॉइजन डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, ये सारे distribution, type of distributions like normal distribution, chi square distribution, finite population multiplier, ठीक है। These are the main topic from statistics part. Correlation, regression very important, correlation, regression जी। फिर हम ऑपरेशनल रिसर्च पे आएंगे, वन सा मिनट। प्रोबेबिलिटी के बेसिक्स आपको आने चाहिए, ठीक है, बहुत ज़्यादा नहीं देगा वो, लेकिन बेसिक्स आने चाहिए ना। ऑपरेशन रिसर्च पे आते हैं। ऑपरेशन रिसर्च में आपका सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि ऑपरेशन मैनेजर डिसीजन कैसे लेते हैं, स्ट्रेटेजिक, टैक्टिकल, ऑपरेशनल लेवल पे डिसीजन वो लेते हैं, प्लांट का लेआउट कैसा होना चाहिए। फिर यहाँ से आपका वही आ जाता है, ई ओ क्यू मॉडल टाइप आ जाता है। And then type of the layout, layout कैसा होना चाहिए, प्रोडक्ट लेआउट कैसा होना चाहिए, ठीक है, प्रोसेस लेआउट कैसा होना चाहिए, ये क्वेश्चन आ जाते हैं आपके अलग है जो कि। एंड ट्रांसपोर्टेशन, क्यूइंग थ्योरी। फिर आपके आपने प्रीवियस ईयर में देखे हैं कभी आपका ये नए नए टाइप के टॉपिक्स हैं, S E I R I, ठीक है, सीशन, सिस्को, इस टाइप के क्वेश्चंस हैं जो हम लोगों ने अभी प्लस क्लास में इक्कीस तारीख को रखी है क्लास, ट्वेंटी फर्स्ट को आठ बजे रात को रखी है ये वाली क्लास, प्लस में रखी है। Okay, then I S O mark, six sigma approach detail and operation research की बात करें तो यहाँ पर मैनेजमेंट एप्लीकेशन क्या है ऑपरेशन रिसर्च की, मैनेजमेंट कैसे उसको यूज करता है। Then अच्छा, फिर हमारा ट्रांसपोर्टेशन के क्वेश्चन आ जाते हैं, जिसके अंदर आपका लीस्ट स्क्वायर मेथड से हम कैसे डिसाइड करेंगे, कैसे डिसीजन लेंगे कि हमारा जो प्रोडक्ट है उसके कितने इनपुट डालने पे हमारा जो बेस्ट आउटपुट निकल के आएगा, ठीक है। तो इसके बारे में क्वेश्चन आता है। लीस्ट स्क्वायर हो गया, नॉर्थ वेस्ट वाला अभी दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में क्वेश्चन आया था, आपको पता है ना। एंड एक वॉगल्स वैम मॉडल, तो ये मॉडल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Least square, north west model, V A M model, ठीक है, ये आपको आने चाहिए क्योंकि यहाँ से हर हर बार क्वेश्चन बन रहा है, एवरी टाइम सॉल्व करने को बन रहा है, आपको दे देगा। अब आप इसमें से डिमांड एंड सप्लाई को सॉल्व करके चेक कीजिए कि आपका टोटल आउट किस में बेस्ट निकल के आता है रिजल्ट, कौन सा वाला डायरेक्शन पाथ आपके लिए बेस्ट होगा। Then process flow chart, अब फ्लो चार्ट में इस बार भी क्वेश्चन देखने को मिला हमें कि आपको बता दिया, बताओ कि ये कौन सा फ्लो चार्ट में है, ये कौन सा है, ठीक है, ऐसे करके क्वेश्चन पूछ लेगा, ये डिसीजन का है, ये प्रोसेस का है, एरोज किस लिए यूज हो रहे हैं, डायरेक्शन ऑफ the flow के लिए यूज हो रहे हैं, ट्रांसफर के लिए क्या यूज हो रहा है, मतलब इस तरीके का एरो यूज हो रहा है ट्रांसफर के लिए, डायरेक्शन के लिए ये वाला एरो यूज हो रहा है। तो मैचिंग मैचिंग में डायग्राम बना देते हैं, पूछो बताओ भाई ये कौन सा डायग्राम है, स्टोरेज वाला डायग्राम इस बार ये आ गया, ठीक है जी। फिर क्यूइंग मॉडल के अंदर आपका है कि किस तरीके से बैकिंग होती है, रैंकिंग होती है, जॉकिंग होती है, ठीक है, क्यूइंग सिस्टम में डिसिप्लिन। पर्ट सी पी एम से क्वेश्चन आपके आते हैं, पर्ट सी पी एम से भी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है जी। और बाकी फिर एफ डी आई और बैंकिंग वाला पार्ट है। ओके, now next समझते हैं, एक सेकेंड मैं यूनिट नंबर देख लेती हूँ कहाँ गई वो, next unit number ten nine, हाँ, so unit number nine is international business, ये आपका यूनिट नंबर एट था, I B international business. So जो इंटरनेशनल बिजनेस है यहाँ पे आपका डिफरेंस कि कैसे छोटे से बड़े पे कंपनी जाती है, domestic, international, multinational, global and transitional companies, ठीक है। तो ये आपका इंटरनेशनल बिजनेस का आ जाएगा, एफ डी आई के टाइप्स और International Monetary Fund, I I M F, W T O, World Bank, different जो ट्रेडिंग ब्लॉक्स है, नाफ्ता, आसियान, नाफ्ता का नाम चेंज होकर उसम का बन चुका है, ठीक है। एंड इंटरनेशनल बिजनेस में कैसे कोई फर्म एंटर करती है उसके लिए उपसला मॉडल हो गया, ट्रांजैक्शन कॉस्ट मॉडल हो गया, ठीक है, एंड बॉर्न ग्लोबल मॉडल हो गया, यहाँ से भी क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। और उसके अलावा कुछ टूल्स है कि डाटा कैसे माइनिंग होती है, वहां से क्वेश्चन आ रहा है। डाटा माइनिंग से बहुत क्वेश्चन आ रहा है, इस बार क्वेश्चन आया डाटा मार्ट क्या होता है, ठीक है, ओलैप क्या होता है, मैनेजिंग टेक्नोलॉजी में चेंज कैसे आएगा, तो उससे क्या होगा, तो इस टाइप के क्वेश्चंस भी आपके एग्जाम में देखने को मिल रहे हैं चेंज मैनेजमेंट के लिए, डाटा के लिए। Then unit number टेन, ठीक है, जो कि है एंटरप्रेन्योरशिप। सो, इसमें एंटरप्रेन्योर कौन होता है, टाइप ऑफ एंटरप्रेन्योर। इस बार जैसे क्वेश्चन आया था ड्रॉन एंटरप्रेन्योर कौन होता है, ठीक है, ऐसे ही डिफरेंट टाइप ऑफ एंटरप्रेन्योर्स हैं जो कि हम क्लास में कवर करने वाले हैं। अभी इसकी क्लास होएगी हमारी प्लस क्लास में, जैसे मैंने बोला इक्कीस तारीख को क्लास रखी है, उसके आगे फिर अट्ठाईस उनतीस को भी हम रखेंगे। अच्छा, scalable entrepreneurship, solar, intra adaptive entrepreneurship, there are different type of entrepreneurship. फिर कॉरन थ्योरी क्या है, ओक थ्योरी क्या है, एंड एंटरप्रेन्योरशिप में एंटरप्रेन्योर एंड इंट्राप्रेन्योर, इस बार एंटरप्रेन्योर के ऊपर क्वेश्चन आए थे बहुत, ठीक है, चेक करो दिसंबर वाले क्वेश्चन। अच्छा, और बता रही हूँ आगे, हाँ जी, फिर यहाँ पे आता है small scale industries. Small scale industries पे क्वेश्चन आ रहे हैं कि सिक इंडस्ट्री को कैसे रिवाइव करें, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री के लिए कौन कौन सी स्कीम्स है, जैसे स्फूर्ति स्कीम हो गया, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर वो खादी वाली स्कीम्स हो गई कुछ, सिक इंडस्ट्री को कैसे रिवाइव किया जा रहा है, कोऑपरेटिव सोसाइटीज का क्वेश्चंस, एंड यहाँ पे फिर डिफरेंट डेवलपमेंटल बैंक्स है और वो बैंक कब आए थे, ये आता है, एग्जिम बैंक हो गया, नाबार्ड हो गया, ठीक है, और इन्होंने क्या क्या नई नई स्कीम्स निकाली हैं इनके लिए, डेवलपमेंटल बैंक्स हो गए, I F C I हो गया जैसे, और फिर डिफरेंट कमिटीज़ के ऊपर क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा सारा सिलेबस कंप्लीट है, मैंने आपको हर एक यूनिट का पूरा क्रक्स दे दिया है, तो मेक श्योर कि ये सारे के सारे आप समझिए, ठीक है जी। सो I hope कि आपको ये बेनिफिशियल लगी होगी क्लासेस, अपने सारे फ्रेंड्स के साथ जरूर से शेयर कीजिएगा। एंड आपके लिए ऑनलाइन मैंने अब सेमिनार भी रखा है pre and post NET J R F के लिए, secret topics with notes to crack J R F। तो आप uh, इस सेमिनार को ज्वाइन कर सकते हैं, nav classes ऐप में रुपीज़ फाइव वाला कोर्स है, ठीक है। इसके बाद मैं एक्चुअली यही वाली क्लास लेने वाली थी। नवरात्रि का टेन परसेंट ऑफ आपका चल रहा है सोलह सत्रह अठारह को। Even now it is time to crack and study from the best teacher, ठीक है। आपके लिए सारा का सारा सिलेबस मैंने बना दिया है और अब आपको पढ़ा रही हूँ, आप भी पढ़िए। और इस बार मैनेजमेंट की तैयारी पूरे जोरों शोरों से, क्योंकि आपका हंड्रेड परसेंट पूरा फुल सिलेबस nav classes पे ही कवर करवाया जा रहा है, ठीक है, with test series, with previous question, मौजा ही मौजा है ना। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.